जर्मनी में एक नीलामी के दौरान वो पेंटिंग एक लाख इकसठ हजार डॉलर करीब निन्यानवे लाख बत्तीस हजार रुपए में बिकी, जिसे माना जाता है कि adolf hitler ने बनाया था। म्यूनिख हॉल की 1914 में बनी इस पेंटिंग को दो वृद्ध बहनों ने नीलामी के लिए रखा था। इनके दादा ने इन पेंटिंग्स को 1916 में खरीदा था। नीलामी संस्था वील्डर ने कहा कि इन कलाकृतियों को मध्य पूर्व के एक व्यक्ति ने खरीदा है और उन्होंने अपना नाम गुप्त रखने को कहा है। विशेषज्ञ हिटलर की कलाकृतियों को आमतौर पर निम्न गुणवत्ता वाला मानते हैं। यह नीलामी जर्मनी के न्यूरेमबर्ग में आयोजित की गई थी। नीलामी संस्था ने कहा कि चार महाद्वीपों के खरीदारों ने इसमें रुचि जाहिर की थी। संस्था के निदेशक कैथरीन वील्डर ने कहा कि इस पेंटिंग के साथ इसकी पहली खरीद का बिल भी सम्मिलित था, इसकी वजह से इस पेंटिंग की कीमत इतनी ऊंची हुई। समाचार एजेंसी रॉयटर्स ने वील्डर के हवाले से कहा कि बिक्री करने वाले इस धनराशि का 10 प्रतिशत अशक्त बच्चों की मदद करने वाली संस्था को दान देंगे। इससे पहले हिटलर की कलाकृतियों की नीलामी में विवाद पैदा हो गया था और नरसंहार पीड़ितों के कुछ रिश्तेदारों ने इसकी आलोचना की थी। कलाकार बनने की चाहत रखने वाले युवा हिटलर ने Vienna Academy of Fine Arts में प्रवेश लेने की अनुमति मांगी थी, लेकिन इसे अस्वीकार कर दिया गया था। हिटलर 1933 से 1945 के बीच जर्मनी का सैन्य तानाशाह बन गए और उन्हें द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत करने वाला माना जाता है। इसके कारण नाजी शासन में 60 लाख यहूदी लोगों का नरसंहार कर दिया गया। बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें और हाँ, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।